नमस्कार दोस्तों, मैं रवि आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel iconic India में। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको जानकारी देने वाला हूं दस रुपये के एक ऐसे नए सिक्के के बारे में जिसकी वैल्यू काफ़ी ज़्यादा है। मैंने आपको काफ़ी बार बताया है अपनी वीडियो में कि एक नया सिक्का भी कीमती हो सकता है अगर उसमें कुछ खास बात है, और सभी पुराने सिक्के कीमती नहीं होते हैं। तो आज की इस वीडियो में दस रुपये के एक ऐसे सिक्के के बारे में जानेंगे। इस वीडियो को आपको थोड़ा बारीकी से समझना होगा, क्योंकि ना बहुत लोगों की चीज़ें समझ में नहीं आती है, O M S, error variety के सिक्के, तो उनको ये वीडियो ध्यानपूर्वक देखने की ज़रूरत है, तभी उनको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आएगी। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको जानकारी देने वाला हूँ दस रुपये के एक खास और वैल्यूएबल सिक्के के बारे में। मेरे हाथ में जो दस रुपये का सिक्का आप देख रहे हैं, इस सिक्कों को आप ध्यान से देखिए। ये दो हज़ार उन्नीस का सिक्का है और दो हज़ार उन्नीस में किस तरह के सिक्के आए थे, बायोमेट्रिक दस रुपये के। लेकिन ये सिक्का बायोमेट्रिक नहीं है, ये सिक्का पूरे एक सिंगल मेटल से बना हुआ है और निकल ब्रास का सिक्का है। जबकि दस रुपये के सिक्के कुछ इस तरह के देखने को मिले। इन दोनों दस रुपये के सिक्के में अंतर देखें, दोनों में टेन रेज आपको देखने को मिलेगी, इसमें भी टेन रेज है और इसमें भी टेन रेज है, और नीचे रुपीज़ का सिंबल है और डिनोमिनेशन टेन। लेकिन ये वाला जो सिक्का है ये बायोमेट्रिक सिक्का है, जिसमें अंदर कॉपर निकल है और बाहर की जो रिंग है वो एल्यूमिनियम ब्रॉन्ज की होती है। जबकि ये सिक्का पूरा निकल ब्रास का सिक्का है, यानी कि ये दस रुपये का सिक्का जो है ये एक ओ एम एस सिक्का है। इस सिक्के में तीन बड़े एरर देखने को मिलेंगे आपको, और तीन बड़े एरर के अलावा इसमें कुछ छोटे-छोटे एरर भी देखने के मिलेंगे आपको। वो वीडियो को जब पूरा एंड तक देखेंगे आप तो सारी चीज़ें अच्छे से समझाऊंगा। तो दोनों सिक्कों में बारीकी से आप अंतर समझ लीजिए। इस दस रुपये को देखिए, इसमें अंदर एक रिंग होती है और एक आउटर रिंग होती है, यानी कि ये सिक्का दो अलग-अलग मेटल से मिलकर बनता है, जबकि ये दस रुपये का सिक्का का सिक्का है जिसको हम निकल ब्रास बोलते हैं। तो ये सिक्का बड़ा खास है। अब इस सिक्के का एक बार ईयर देख लीजिए, दो हज़ार उन्नीस का सिक्का है ये, यानी कि ज़्यादा पुराना सिक्का नहीं है, साढ़े तीन चार साल पुराना सिक्का है। तो अब इसकी वैल्यू भी हम वीडियो के एंड में जानेंगे क्या इस सिक्के की वैल्यू है। सबसे पहले हम ये जानते हैं कि इस दस रुपये का सिक्का जो है ये पाँच रुपये के प्लानचेट पर स्ट्राइक किया गया। पाँच रुपये के सिक्के कौन से? ये वाले पाँच रुपये के सिक्के। एक बार साइज़ नाप लीजिए इन सिक्कों का, ये देखिए पीछे दस रुपये का सिक्का मैंने रखा हुआ है, ये देखिए प्लानचेट बिल्कुल परफेक्ट है, साइज़ एकदम परफेक्ट है सिक्के का। तो ये जो दस रुपये का सिक्का है ये पाँच रुपये के प्लानचेट पर स्ट्राइक किया गया, इस वजह से ये बन जाता है एक OMS coin. अब इस OMS coin में हमें कुछ बड़े एरर देखने को मिलते हैं। कौन-कौन से एरर देखने को मिलते हैं, अब ये आपको अच्छे से समझना होगा थोड़ा। सबसे पहला बड़ा एरर तो यही है कि ये सिक्का एक OMS है, यानी कि अदर मेटल स्ट्राइक। जिस मेटल में सिक्का बनना था, ये सिक्का कुछ इस मेटल में बनना था, अलग-अलग मेटल का, जिसको हम बायोमेटलिक बोलते हैं, तो इस मेटल में ना बनकर ये पाँच रुपये के प्लानचेट पर बना। तो OMS होने के साथ साथ ये एक रॉन्ग प्लानचेट है, अदर मेटल स्ट्राइक और रॉन्ग प्लानचेट, यानी कि पाँच रुपये के सिक्के पर स्ट्राइक किया गया। तो दो एरर, पहला error OMS, दूसरा एरर रॉन्ग प्लानचेट। अब तीसरा एरर देखिए, डबल डिनोमिनेशन। यहाँ पर पाँच देखेंगे आप, ये फाइव बना हुआ है और यहाँ पर टेन। ध्यान से देख लें आप, जूम कर कर दिखा रहा हूँ बिल्कुल क्लियरिटी के साथ। यहाँ से ऐसे पाँच बना हुआ है और फिर यहाँ पर टेन बना हुआ है, तो यानी कि ये एक डबल डिनोमिनेशन कॉइन भी है। तीसरा एरर, अब यहाँ पर देखिए आप, एक रुपी का सिंबल आपको देखने को मिल रहा है और एक ये उभरा हुआ रुपी का सिंबल तो बड़ा आपको देखने को मिल रहा है, लेकिन एक और दिख रहा है हल्का बैकग्राउंड में देखें आप, यहाँ पर रुपी का सिंबल इस तरफ और इस तरफ भी देखें आप, इस तरफ लिखा है पाँच रुपये, ध्यान से देखें आप। और ये जो ड्रॉप का डिज़ाइन आप देख रहे हैं ये कुछ इस तरह का डिज़ाइन है, ये वाला, यहाँ पर पाँच रुपये लिखा होता है और ये जो ड्रॉप का डिज़ाइन देख रहे हैं आप, ये वही डिज़ाइन इसमें आ रहा है। तो यहाँ पर देखें आप, ये रेस के ऊपर देखें, ये पाँच रुपये हिंदी में लिखा हुआ है, यहाँ पर रुपीज़ लिखा हुआ है लेकिन वो क्लियरली दिख नहीं रहा है। और ये देखिए ड्रॉप का डिज़ाइन इस तरफ, ये ऐसे, ये वाला डिज़ाइन ड्रॉप का। अब इसमें और भी एरर दिखाता हूँ आपको जब हम सिक्के को देखेंगे ओवर साइड से। ओवर साइड से देखें, अशोक स्तंभ देखें और एक इंप्रेशन ये देखें आप, और सत्यमेव जयते देखिए आप, नीचे लिखा है। और यहाँ पर जब हम देखेंगे तो उभरा हुआ भारत दिख रहा है और एक बैकग्राउंड में भी हल्का फेडेड लिखा हुआ दिख रहा है भारत। ध्यान से देखें आप, सिक्के को बिल्कुल बारीकी से आपको दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर दो भारत दिखे दिख रहे हैं आपको लिखे हुए, एक बैकग्राउंड में दिख रहा है हल्का सा और एक ये उभरा हुआ। और अशोक स्तंभ का इंप्रेशन देखिए कि यहाँ पर भी दिख रहा है और एक ये उभरा हुआ क्लियरली दिख रहा है। तो ये बहुत बड़े एरर सिक्के हैं जो मिंट की तरफ से बन जाते हैं और काफ़ी बार ये सिक्के हैं ना ऑक्शन में भी देखने को मिलते हैं। तो इसमें तीन मेजर एरर है। पहला error OMS, दूसरा रॉन्ग प्लानचेट, तीसरा डबल डिनोमिनेशन। दस रुपये तो है ही, लेकिन यहाँ पर हिंदी में पाँच रुपये लिखा है और यहाँ पर फाइव भी बना हुआ है। ये फाइव तो एकदम क्लियरली दिख रहा है, एकदम ये देखिए पूरा जूम करके दिखा रहा हूँ आपको। तो ये तीन बड़े एरर इस सिक्के में देखने को मिल रहे हैं, तो इस वजह से सिक्का खास और रेयर बन जाता है। ऐसे सिक्के काफ़ी बार ऑक्शन में देखने को मिलते हैं। कंडीशन देखें सिक्के की, कंडीशन काफ़ी अच्छी है और ऑक्शन में ये सिक्के अच्छी खासी कीमत पर बिकते हैं। क्या कीमत होगी इस error coin की? तो ऐसे error coin की कीमत पाँच से छः हज़ार रुपये होगी, क्योंकि इसमें तीन बड़े मेजर एरर हैं, डबल डिनोमिनेशन, OMS और रॉन्ग प्लानचेट। तो ये है मेरे कलेक्शन का एक खास और वैल्यूएबल सिक्का। ध्यान से देख लें सिक्के को। ऐसे error coin, OMS coin आपको लगभग सभी मिंट से देखने को मिलेंगे और मैंने अपनी वीडियो में काफ़ी बार दिखाए भी हैं नोएडा मिंट के OMS सिक्के, मुंबई मिंट के और हैदराबाद मिंट के OMS coin. कुछ मिंट से OMS सिक्के थोड़े ज़्यादा देखने को मिलते हैं बाकी मिंट की तुलना में, लेकिन ऐसा नहीं है क्या और मिंट में OMS सिक्के या एरर सिक्के नहीं बनते हैं। सभी मिंट में बनते हैं। सिक्के बनाते समय सिक्के ख़राब भी होते हैं, सिक्के एरर भी बनते हैं और सिक्कों को अलग प्लानचेट पर भी बनाया जाता है। तो OMS error सिक्के लगभग सभी मिंट से देखने को मिलते हैं, बस कुछ मिनट से थोड़े ज़्यादा देखने को मिलते हैं। तो ये 2019 का निकल ब्रास का एक OMS सिक्का दस रुपये का कोलकाता मिंट का, जिसमें बड़े एरर देखने को मिल रहे हैं हमें, double denomination, other metal strike, OMS और रॉन्ग प्लानचेट। क्लियरली हिंदी में पाँच रुपये भी लिखा है, यहाँ पर पाँच बना हुआ भी है, पाँच के ऊपर दस भी बना हुआ है और डबल सिंबल रुपी के और टेन रेज वाला ये सिक्का है। दोस्तों, मैंने अपनी वीडियो में काफ़ी बार आपको बताया है क्या सभी पुराने सिक्के कीमती नहीं होते हैं और एक नया सिक्का भी कीमती हो सकता है। अब जैसे मैंने बताया ये एक नया सिक्का है, कितना नया सिक्का है, 2019 का सिक्का है और इसकी कीमत क्या बताई मैंने, पाँच से छः हज़ार रुपये। जबकि ये पुराने सिक्के देखें आप, दिखाता हूँ आपको, है ना, काफ़ी लोग है ना इस भ्रम में रहते हैं कि जो पुराने सिक्के होते हैं, ये देखिए कितने पुराने सिक्के हैं, इसमें मुग़ल कालीन सिक्के भी हैं, इसमें एंशंट इंडिया के सिक्के भी हैं और इसमें बहमनी सल्तनत के सिक्के भी हैं। तो ये कुछ प्राचीन भारत के सिक्के हैं, ईस्ट इंडिया कंपनी के सिक्के भी हैं, तांबे वाले, कॉपर के। और ये सिक्के देखें, ये सिक्का देखें कितना पुराना है और उसकी वैल्यू आपको बताऊंगा, एक बार देखें ध्यान से इसको। ये 1833 का सिक्का है, कितना पुराना सिक्का है देख लीजिए। और ये सिक्का है ना दूसरी तरफ से उल्टा हो जाता है, ये सिक्का ऐसा ही है, तो इसको आप है ना रोटेशन ना समझिए, ये सिक्के इसी तरह के आते हैं। ये देखें ऊपर देखें क्वार्टराना लिखा है, बॉम्बे प्रेसिडेंसी का सिक्का है 1835 का, यानी कि इतना पुराना होने के बाद भी इस सिक्के की कंडीशन देख लें आप, अच्छी खासी कंडीशन है, वेरी फाइन। लेकिन इसकी कीमत कितनी, पाँच सौ छः सौ रुपये। तो इतना पुराना होने के बावजूद भी इसकी कीमत सिर्फ पाँच सौ छः सौ रुपये। और एक नया सिक्का, तो अवेलेबिलिटी, जो सिक्का जितना ज़्यादा उपलब्ध है उसकी कीमत उतनी कम होगी। आप बड़ी कोइन एग्जीबिशन में जाइए, ऐसे सिक्के आपको बहुत सारे देखने को मिल जाएंगे वहाँ पर। दो सौ, दो सौ, तीन सौ, तीन सौ साल पुराने सिक्के आपको दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ रुपये तक में देखने को मिलेंगे। और एक नया सिक्का जिसमें कुछ खास बात है जो बाकी सिक्कों में नहीं है, उसकी कीमत आपको पाँच दस हज़ार रुपये भी सुनने को मिल सकती है। तो दोस्तों आज की ये वीडियो, ये जानकारी कैसी लगी नीचे कमेंट करके बताना। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को दबा दें ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। आज की इस वीडियो को यहीं ख़त्म करता हूँ। इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।